बच्चों कैसे हो आप आशा है कि सब सकुसल है मैं हूँ आपका इंदी अध्यापग नईम पाशा बच्चों पिछले सत्र में हम बदले अपनी सोच पाट का आधा भाग पड़ चुके है सेश भग को इस सत्र में पड़ेंगे चलिए बच्चों पृष्ट संक्या बारह में हमारा आपसे निवेदन है से आरंब होने वले अन्तिम अनुच्छेद को ध्यान से देखिए हमारा आपसे निवेदन है आप हमारी आवाज सुने भवश्य के लिए मजबूत इरादों की जरूरत है बच्चों भारत की लाडली युगरतना स्रीवास्तों सम्युक्त राष्ट संग में उपस्थित नेताओं से और कहती है की आदरनी सभाजनों हमारा आपसे निवेदन है की आप हमारी आवाज को सुनीए जिस मुद्दे को लेकर हम बोल रहे है आप हमारी बातों को मानना चाहिए भवश्य की पीडियों के लिए दुरुड निर्णयों को लेने की आवश्यकता है वर्तमान समय में दुरुड नेत्रुत्व की आवश्यकता है पिल्ललु भारत मात मुद्दु बिड़ा युगरतना स्रीवास्तों आइक्क्य राज्य समितिलो हाजरेन नायकुलतो इंका एमन्टुन्दन नंटे गवरवनी युलैन सभिकुलारा मीतो मेमु मिन्नमेंचुकुनेदी एमिटन्टे मीरु तप्पकुन्दा मा विलुपु मिनाली मना भुषित कोसम डुड़मैना निन्यालू तीसको वर्सिना समयम इदे। इपरिस्तितुललो डुड़मैना नायकत्तों हवसरम। बच्चों अगले अनुछेत को ध्यान से देखिए। हाइटेक समाज बना लेने या पैंकों में करोडों रुपए जमा करने से हम अपनी धर्ती नहीं बचा सकते। यहां हम परियावरन की समस्या सुलजाने के लिए ही एकत्रित नहीं हुए हैं बलकि लोगों की सोच बदलने के लिए भी एकत्रित हुए हैं। बचों युगरतना त्रीवास्तों का और कहना है की हम अपने अपने देशों में हाइटेक समाज बनाने से या अपने बैंकों में करोडों रुपए जमा करने से हम अपनी धर्ती को नहीं बचा सकते। क्योंकि ये किसी के काम के नहीं। इस सम्युक्त राश्ट संग में हम परियावरन की समस्या सुल्जाने के लिए ही एकत्रित नहीं हुए। यह परियावरन प्रदूशन को हम निवारन करने से नहीं होगा। बलकि जो घर में बैठे है उन लोगों की सोच बदलना चाहिए। तभी इस समस्या को सुल्जा सकते है। युगरत्न स्रीवास्तो इंका प्रस्ता विस्तुन दी मनम मनमन देश्याललो हैटेक समाजाननी मालुतुन्न कालानुगुणंग एरपर्च कोटं वलनो लेधा। मनम भ्यांकुललो कोटला रूपायलनु पुदुपुचेस कोटं वलननो मनम्मन भूमिनी कापाडुको लेम। मनम हैक्के राचिसमितिलो वाता अवरणा कालुष्य समस्यनु परिश्करिंचुटकु मात्रमे समावेशं कालेदु। मनम मात्रमे जाग्रत्त पडिते सरिपोदु। इंडला वद्ध उन्न वारी आलोचनलो मार्पु तेवरसिन अवसरम उन्दी। अपुडे इसमस्यनु परिश्करिंच गलमु। भच्चों अगले अनुच्छेत को ध्यान से देखिये। अब हर बालक को परियावरण की सिक्षा के प्रती जागरुक करना होगा। हर कक्षा की किताबों में परियावरण के पाठ अवश्य होने चाहिए। विकास को रोकने के लिए मैं नहीं कहती। मैं यह कहना चाहती हूँ। जयुमित्र तकनीकों में बड़ोत्तरी होनी चाहिए जो सस्ती और अच्छी हो। ऐसे समसाधनों का उपयोग होना चाहिए जो पुनह प्राप्त किये जा सकते है। बचों युगरत्ना स्रीवास्तों सम्युक्त राष्ट संग में सज्जनों से कहती है कि अब हम दुनिया के हर बालक मने छात्र को परियावरन की सिक्षा देनी चाहिए। इस समसार की हर कक्षा की किताबों में परियावरन के पाठ जरूर होने चाहिए। सज्जनों से विकास को रोकने के लिए वह नहीं कहती। वह कहती है कि सिर्फ जैविमित्र तक्नीकों में ही सस्ती और अच्छी बड़ोत्तरी होना चाहती है। पुनह प्राप्त करने वाले समसाधनों का उप्योब होना चाहिए। पिल्ललु युगरत्ना स्रीवास्तो सभलो उन्ना सत्पुर्षलतो अंटुनदी। इप्पुडु मनम् प्रपंचम लोनी प्रती बालुनिकी परियावरण विद्यपटला तप्पका चैतन्यम् कलिगिन्चाली। प्रती तरगती पाट्ट्य पिष्थकों लो परियावरण आनिकी सम्मन्निंचिन पाठालनु पुंदु पर्चाली। युगरत्न स्रीवास्तो अविरुद्धिनी वेत्रेकिन्चुट लेदु। पर्तमान समयस्म्मलो मनं कल पकोरकु अडवुलनु नरुकुद्धुन्नाम। वेंचर्लकोसं पोलालनु छेलनु लेकुन्दा चेस्तोंदाम। इदी कादु अविरुद्धि अन्टे। आमे कोरुत तुन अदि यांत्रिकमेन अविरुद्धि जरकालनि। अधिकूडा चौकगा मरियू लावधायकम आई उन्डाली। मनम मरला तिरीगी पुंद्रगलिगे वनवरनू उपएगिन्चाली। बचों अगले अनुछेद को ध्यान से देखिए। मैं दुनिया के सभी नेतावों से दो प्रश्ट पूछना चाहती हूँ। क्या परियावरनी समस्यावों की पहचान किसी भवगोलिक, राजनाईतिक, सीमावों और आयू समुहों के दाइरे में होती हैं। मेरा उत्तर निश्चित तवर पर नहीं है। इसलिए तो सम्युक्त राष्ट संग है। वे ऐसे मुद्धों पर एक दूसरे से बाचीत करवाएं। इस बाचीत में बच्चों और योकों की आवाज भी शामिल की जाएं। युगरतना स्रीवास्तव दुनिया के सभी नेताओं से दो प्रश्टन पूछना चाहती है। युगरतना स्रीवास्तव का पहला प्रश्टन परियावरन संबंदी समस्या ये किसी भोगोलिक, राजनेतिक, सीमावों और आयू समुहों की परधी में होती है। युगरतना स्रीवास्तव का पुत्तर तो नहीं है। परियावरन संबंदी समस्यावों को सुलजाने के लिए ही सम्युक्त राश्ट संग है। ऐसे मुद्दों को सुलजाने के लिए समसार के सभी देशों को एक दूसरे से बाचित करवाना चाहिए। इस चच्चा में दुनिया के सभी बच्चों और युगों की आवाज को शामिल करना चाहिए। युगरत्न स्रीवास्तो प्रपंच नायकुलंदरिनी रेंडु प्रश्टनलु अडूतु नदी। मुदटी प्रश्टना परियावरणानिकी सम्मन्दिंजिन समस्य एदैन देश्य भोगोलिका राजनैतिका हद्धुललो लेका जीवन समूहाला परदिलो उंटुन्दा उंडदु अनेदी आमे समाधानुं परियावरणानिकी सम्मन्दिंजिन समस्यला परिश्कारानिकै आयक्य राज्य समुति एरपडिन्दी। आयक्य राज्य समुति इलाण्टी समस्यलनु परिश्करिंचितकु प्रपंचा देश्यालतो चर्चिन चाली। आ चर्चललो बावलु रनु युवत युक्का अभिप्राया लनु चेर्चाली बच्चों अगले अनुच्छेद को ध्यान से देखिए यदी राष्ट्र की सुरक्षा स्यान्ती और आर्थिक विकास ही आपके लिए जरूरी है तो परियावरन बदलाव जरूरी मुद्दा क्यों नहीं होना चाहिए मैं आस्या करती हूँ कि सम्युक्त राष्ट संग मानवी दुष्टिकों से सोचेगा पुरानी बातों को भुला कर नए कदम उठाएगा अब हमारे हाथ में केवल वर्तमान और होश्य है अब हमें कुछ ऐसा करना होगा जिससे भुश्य का समरक्षन हो बचों युगरतना स्रीवास्तव कहती है कि यदि देश की सुरक्षा स्यान्ति और आर्थिक विकास ही हमारे लिए जरूरी है तो परियावरन बदलाव जरूरी मुद्धा क्यों नहीं होना चाहिए युगरतना स्रीवास्तव आश्या करती है कि सम्युक्त राष्ट संग मानवी दुष्टिकों से सोच कर नए कदम उठाएं अब हम भविष्ट को जुष्टि में रख कर वर्तमान समय में भविष्ट के सम्रक्षन कार्य करना चाहिए प्रती देश्यम तम देश्य रक्षण स्यान्ती मरियू आर्धि काविरुद्धी मुख्यमनी भावेंचिन नट्लुगा परियावरन मार्पु कूडा वका मुख्य विशेमुगा भावेंचाली आयक्के राज्य सम्ती मानवता दुप्पदंतो आलोचिन्ची परियावरन रक्षण कू मुंदड़ुग वेस्तुन्ननी युगरत्ना स्रीवास्तवु आसिस्तुन्न दी बच्चों अगले अनुच्छेद को ध्यान से देखिये आदरनी नेतागंड जब आप कोई नीती बनाएं तो हम नादान बच्चों और लुप्तु होते जानवरों के बारे में भी सोचे महात्मा गांधी ने कहा था धर्ती के पास सभी की आवश्यकतावों की पूर्ती करने की शमता है किसी के लालच की नहीं युगरतना स्रीवास्तो नेतागं से कहती है कि आप कोई नीती मने क्वालसी बनाते समय हम नादान बच्चों और लुप्तु होते जानवरों को ध्यान में रखिये महात्मा गांधी जी ने कहा था इस धर्ती के पास समसार के सभी मानवों की जरूरतों को पूरा करने की शमता है ना किसी के लालाजकी युगरत्न स्रीवास्तो नायकुलतो विन्नविस्तुन दि तमरु एवैना विधानालनु रूपोनिंचिये समयमलों मालांटी अमायकपु पिल्ननी मरियु अंतरिंचि पोतुन्ना जन्तुवलनु दुष्टिलो उन्चिको नगलरू महात्मा गांधी गारू अन्नारू इभूमात अवद्ध प्रपंचा मानवाली योक्का अवसरालनु तीर्चे सामर्ध्यम उन्दी कानी अत्यासा परुला अवसरालनु तीर्चुटकु कादू बच्चों इस पाठ के अंतिम अनुच्छेद को ध्यान से देखिए पक्षी आसमान में उड़ता है मचली पानी में तैरती है चीता तेजी से दवडता है लेकिन इश्वर ने हमें वर्दान के रूप में सोचने के लिए बुध्धी दी है इससे हम परिवर्तन और सुधार दोनों ला सकते है चलो अब हम आगे बढ़े अपनी जन्मभूमी को बचा ले अपने घर को बचा ले अपनी धरती मा को बचा ले धन्यवाद युगरतना त्रीवास्तव कहती है इश्वर ने पक्षियों को उड़ने की ख्षमता मच्छियों को तैरने की ख्षमता चीता को तेजी से दोडने की ख्षमता दी है लेकिन मानव को सोचने के लिए बुद्धी दी है इस बुद्धी से हम परियावरण में परिवर्तन और सुधार दोनों ला सकते हैं चलिये हम आगेव बड़कर अपनी जन्बभूमी अपने घर और अपनी धर्ती को बचालेंगे पिल्ललु युगरतना स्रीवास्तो अंटुन्न दी आ इश्वरुडु पक्षुलकु एगरे सामर्ध्यान्नी चेपलकु इदे सामर्ध्यान्नी चिरुतकु वेगंगा परियत्ते सामर्ध्यान्नी इच्चाडु कानी मानवनिकी आलोचिन्चडानिकी बुद्धिनी प्रसादिन्चाडु इबुद्धि कुसिलत्तो तो मनम परियावरणमलो मार्पु मरियु सम्सकरन रेंटिनी तीसकोनी रागलमु पदन्डी मनम इप्पुडु मुंदड़ु वेद्धामु मन मात्र भूमिनी कापाडु दामु मन इटिनी कापाडु दामु मन भूमातनु कापाडु दामु धन्यवादमुलु बच्चों पाठ के साराम्च को संग्षिप्त में फिर एक बार सुनिये भारत की लाडली युगरतना स्रीवास्तों ने 2009 में सम्युक्त राष्ट संग की सभा में उपस्तित होकर भाषन देते हुए परियावरण प्रदूशन के कारण उत्पन होने वाले मुद्धों पर कई सवाल की परियावरण प्रदूशन के कारण हिमालै पिघल रहे है दुरुवी भालू मर रहे है साफ पानी नहीं मिल रहा है कई पेडों को खो रहे है और प्रिशान्त महासागर का स्थर बढ़ रहा है अईसी प्रदूशित धर्ती को हम अपने भोश की पीड़ी को देना उचित नहीं है युगरतना त्रीवास्तों ने सभामे उपस्थित सजनों और समसार के सभी योकों को अपने दायत्व को याद दिलाते हुए हम अपनी बुद्धी से परियावरन प्रदूशन रोकने कुछ आवश्यक योजनाये बनाने के लिए अनुरोध की पाठमु सारामश्यान्नि संक्षिप्तंग मरोकसारी विननडि भारत मात मुद्धुबिड्ड युगरत्न स्रीवास्तो अयक्के राज्य समित्तिलो रेंडुवेल तोम्मितव समच्चनों लो जरिगिन सभकु हाजरै परियावरन कालुष्यम कारणंग एरपड़त्तुन्न समस्यल अपै आमे अनेक प्रश्णलतो अंदरिनी आलोचिम्प चेसिंदी परियावरन कालुष्यम वलन हिमालयालु करुगत्तुन्नाई दुरुवा प्रांतप्पु यलुगुबंटलु मरनिस्तुन्नाई त्रागु नीरु लभिंचुटा लेदु अनेक रकाल चट्लनु कोल्पोत्तुन्नामु पसिफिक महासमुद्रमु यक्का नीटि मट्टमु पेरुवत्वुन्नदी इलांटी कलुषितमयन भूग्रहान्नी मना भविशत्त तरालकु इब्वटं सरैनदी कादू युगरत्न स्रीवास्तव सभलो उन्न सज्जनुलनु मरियू प्रपंच युवतनु तमा बाध्यतनु गुर्थु चेस्तु बुद्धु जीवुलमयन मनम् एविदंगा परियावरन कालुष्यान्नी तग्यिंच टानिक्की अनेका प्रणालिकलनु रूपिन्दिंच वर आए हुए नये शिव्दों के अर्थ जानेंगे मजबूत डुढमयना स्ट्रोंग इराधा निर्णयमू डिसीजन। जरूरत अवसरम नेसेसिटी एकत्त्रित होना समावेशं अगुटा तूगेदर तक्नीक पधती टेक्निक। सुल्जाना परिशकर इंचुटा टू सालू सस्ता चौका चीप समसाधन वनरुलू रीसोर्सेस। दायरा परिधी स्कोप मुद्धा विशयमू सब्जक्ट नादान अमायकपू इन्नोसेंट। क्षमता सामर्ध्यम एबिलिटी परिवर्तन मार्पू चेंज स्वच्छ शुब्रमयना क्लीन। बच्चों भाषा की बात महत्व पूर्ण है जो भाषा की बात के अंतरगत दिये गए व्याकरणाम्श को समझेंगे उनको प्रिश्णोत्तर लिखने में आसान होगा और भाषा पर अधिकार प्राप्त होगा अतहा ध्यान दीजिये पिल्ललू भाषा की बात लो भागंगा इव्वबडिना व्याकरणाम्श आलनु अर्दन जेसकुन नट्लै ते प्रश्णेलकु जवावलनु रायटानिकी मरियू भाषपई पट्टु साधुन्चुटकु अवकासयों उन्टुंदी कावना स्रद्धगा विननंडि नीचे दियेगये शेब्द का वाक्यप्रियोग कीजिये क्रिंदी पदालनु वाक्यप्रियोगों चेंडि संग, दुरुवी, लुप्त, तकनीक, वरदान वाक्यप्रियोग पर ध्यान दीजिये संग, समाज, समाजमू, सोसाइटी, वाक्यप्रियोग हम सब संग में रहते है दुरुवी, दुरुव प्रान्त के, दुरुव प्रान्त पू, पोलार रीजियन वाक्यप्रियोग, दुरुवी भालू सफेद होते है लुप्त, ओजल, कनुमरगवटम, डिसप्पीरियन्स वाक्यप्रियोग, आजकल कई पौधे लुप्त हो रहे है वरदान, वर, वरमू, गिफ्ट वाक्यप्रियोग, यह जीवन भगवान का दिया वरदान है सही अर्थ वाले शेब्द से जोडी बनाईये मने समानार्थी शेब्दों की जोडी बनाना चाहिये समानार्थान निच्चे पदालनु अनगा परियाय पदालनु जोडी इन्चंडी पानी, इकट्टा, धर्ती, प्रफुल्लित, भूमी, धरा, पुरुत्वी, खुशहाल, आनंद, संतोष, एकत्रित, संचयी, जमा करना, जल, वारी, नीर समानार्थी शेब्दों की जोडियों को देखिये जत परचबडिन परियाय पदालनु गमनिन्चंडी पानी, जल, वारी, नीर, इकट्टा, एकत्रित, संचयी, जमा करना, धर्ती, भूमी, धरा, पुरुत्वी, प्रफुल्लित, खुशहाल, आनंद, कुलकित्ट नीचे दिये गए वाक्य पढ़िये रेखांकित शेब्दों पर ध्यान दीजिए बच्चों यहां शेब्द भेद संबंधी अभ्यास दिया गया है ध्यान दीजिए इच्चट भाषा भागालकु संबंधी इंचिन अभ्यासमु इवटम जर्गिन दी कावन स्रद्धगा गमन इंचंडी बच्चों शेब्द भेद आट है पार्ट्स आफ स्पीच भाषा भागालु यहनिमिदी कलवु संग्ण्या सर्वनाम विशेशन क्रिया क्रिया विशेशन संबंध बोधक समुच्छै बोधक इस्मयादी बोधक बच्चों हम इन आट शेब्द भेदों में पाँच शेब्द भेदों को पिछली कक्षावों में सीख चुके है मनम इनमिदी भाषा भागालो आईदिन्टिनी इनमिदो वतर गतिलों ने निर्च कुन्नामु अब हम सेश तीन संबंध बोधक समुच्चै बोधक इस्मयादी बोधक शेब्द भेदों को जानेंगे नीचे दिये गये वाक्य पढ़िये रेखांकित शेब्दों पर ध्यान दीजिये क्रिंदी वाक्यालो गीत गीय बडिना पदालनु गमनिन्चंडी हमारे पूर्वजोने हमे स्वच्च और स्वस्थ ग्रह दिया अब समय आगया है कि हम कुछ कदम उठाये वर्तमान के लिए ही नहीं बलकि भोश के लिए भी यह काम यहां नहीं होगा तो कहां होगा कबड़ी अथवा क्रिकेट में से एक चुनलो रेखांकित शब्दों में और की बलकी तो अथवा आदी शब्द दो शब्दों या दो वाक्यों को जोडते हैं इस तरह प्रयुक्त होने वाले शब्दों को समुच्चै बोधक कहते हैं गीत गीयवडिन पदाललो अउर की बलकी तो अथवा पदालु रेंडु पदालनु लेका रेंडु वाक्यालनु कलुपुतु नाई समुच्चै बोधक की परिभाषा डेफिनेशन आफ कन्यंग्षन जो अव्याई दो शब्दों वाक्यामशों अथवा वाक्यों को जोडने का कार्य करते हैं उनिहे समुच्चै बोधक अथवा योजक कहते हैं। रेंडु पदालनु लेका वाक्यामशालनु लेका वाक्यालनु कलुपे पदालनु समुच्चै वाचकमुलु अंटारु। समुच्चै बोधक शब्दों के अर्थ। कुन्नी समुच्चै वाचका पदाला अर्धार। अवर मरियू एंड। की अंटे दत बलकी बदुलुगा र्याथर। तो अईते सो अथवा लेका आर। क्यूंकी एंदु कंटे बिकाज। इसलिये अंदु वल्ला हेंस। परंतु कानी बट। तथा मरियू एंड। वर्ना लेकपोते एल्स। समुच्चै बोधक अभ्यासकार्य। एक कोष्टक में दिये गए अभ्ययों तो की अउर वर्ना इसलिये से निम्नु रिक्तिस्थानों को भरिये। जंगल में शाकाहार ड्याश मामसाहारी जानवर रहते हैं। यदी वर्षा होती ड्याश पसल अच्छी होती। धीरे धीरे चलो। ड्याश गिर जाओगे। आज रविवार है। ड्याश दफ्तर नहीं है। अध्यापक जी ने कहा। ड्याश कल छुट्टी है। बच्चों रिक्तिस्थान को उचित समुच्चाई बोदक स्यब्द से भर कर वाकी को पढ़ेंगे। जंगल में शाकाहार और मामसाहारी जानवर रहते हैं। यदी वर्षा होती तो पसल अच्छी होती। धीरे धीरे चलो वर्ना गिर जाओगे। आज रविवार है इसलिए दफ्तर नहीं है। अध्यापक जी ने कहा कि कल चुट्टी है। संबंद बोधक पोस्ट पोजीशन संबंद वाचक मुलू। निम्न वाक्यों में रेखांकित शिब्दों पर ध्यान दीजिए। किसी के पास भी लड़की के सवालों का जवाब नहीं था। धर्ती के ऊपर प्रकृती है। प्रकृती के भीतर जीवन है। ध्यान देने की बाते। रेखांकित शिब्दों में के पास के उपर के भीतर आदी शिब्द स्थान का संबंद प्रकृत करते हैं। इन्हें संबंद बोधक कहते हैं। संबंद बोधक की परिभाशा। जो अव्याई किसी संग्या के बाद आकर उस संग्या का संबंद वाक्य के अन्नी शिब्द से जोडते हैं। उन्हें संबंद बोधक कहते हैं। नामवाचक पदमु तरुवात वच्ची आ नामवाचक पदानिकी वाक्यमूरोनी इतरा पदालकू कल संबंधान्नी तिलिपे अव्ययान्नी संबंद वाचकमू अंटारू। संबंद बोधक शिब्द संबंद वाचका पदालू। के बाहर बयाटा घर के बाहर के अंदर लो लोपला महल के अंदर के सामने एदुटा मैदान के सामने के पीछे वेनुका मंदिर के पीछे के साथ तो कूडा आपके साथ के बाद तरुवाता दीदी के बाद के पहले मुंदु नव बजे के पहले के सिवा तप्पा भाई के सिवा। संबंद बोधक अभ्यास कार्य। निम्न वाक्यों में दिक्त स्थानों को उचित संबंद बोधक शब्दों से भरिये। पेड ड्याश गाई है। पिताजी कमरे ड्याश है। भाई ड्याश सौरुपये हैं। घर ड्याश हुआ है। दीदी ड्याश मा है। पाठ स्याला ड्याश उद्यान है। पेड के नीचे गाई है। पिताजी कमरे के अंदर है। भाई के पास सौरुपये हैं। घर के पीछे कुवा है। दीदी के साथ मा है। पाठ स्याला के सामने उद्यान है। विस्मयादी बोधक वाह कितनी सुन्दर प्रकृती है। हाई कितना प्रदूशन फैला है। ओह यह क्या हो गया। ध्यान देने की बात। रेखांकित शब्दों में वाह हाई। ओह। शब्द आश्चर्य का बोध कराते हैं। इनहें विस्मयादी बोधक कहते है। विस्मयादी बोधक की परिभाशा। जो शब्द विस्मय, शोक, भय, गुरुणा, हर्श, आदी भावों का बोध कराते हैं। उन्हें विस्मयादी बोधक या द्योतक कहते हैं। हास्चर्यमू, शोकमू, भयमू, तिरस्कारमू, आनन्दमू, मदलगू भावालनू, व्यक्तबर्चे अभ्ययालनू विस्मयादी वाचकमुलू अंटारू। विस्मयादी बोधक शब्दू, वाह, आह, हाय, अयो, ओह, ओ, अच्छा, मन्चिदी, बापरे, वामो, शाबाश, बागा चेश्यारू, छी, छी, नी, आहा, अब्बाू। विस्मयादी बोधक अभ्यास कारिय। निम्न रिक्त स्थानों को उचितु, विस्मयादी बोधक अभियोंसे भरीये। ड्याश इतना बड़ा साम्प। ड्याश मैं लुट गया। ड्याश यह क्या हो गया। द्याश तुम प्रतम आये। ड्याश कितना सुन्दर दुरुष्य है ड्याश इतनी बद्बू ड्याश बहुत भीड है ड्याश रक्षा करो उचित विस्मयादी बोधक अव्येवं से रिक्त स्थानों को भर कर वाक्यों को पढ़ेंगे बाप रे कितना बड़ा सौंप हाई मैं लुट गया अरे यह क्या हो गया शाबाश तुम प्रथम आये वाह कितना सुन्दर दुरुष्य है छिक इतनी बद्बू उफ बहुत भीड है ए प्रभू रक्षा करो बचों लगता है दोनों सत्रों में मुझसे पढ़ाया गया बदले अपनी सोच पाठ और वाशा की बात के अंतरकत दिये गए व्याकणाम्शू समद में आये होंगे बचों ध्यान में रखिये घर पर रहे शुरक्षित रहे धन्यवाद